स्वागत है दोस्तों फिर से मेरा चैनल पे और काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद मैंने फिर लॉन्ग वीडियो डाल दिया और इस वीडियो पे मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे Concealed Wiring हम लोग कर रहे हैं और कुछ महीने पहले हम लोग छोड़ दिया था इस काम को क्योंकि कुछ प्रॉब्लम की वजह से हम लोग छोड़ दिया, तो अभी फिर हम इसमें दोबारा काम स्टार्ट कर दिया। तभी मैं आपको टोटली इस वीडियो पे दिखाऊंगा। ये जो कि डाइनिंग हॉल रूम है, यहाँ पे हम लोग का दीवार पे देखिए कटिंग वगैरह हो गया, झरा निकल का हो गया। यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे पाइप वगैरह डाल के फिर मैं दूसरा स्टेप स्टेप वीडियो में दिखाऊंगा कि किससे हम लोग पाइप मेजरमेंट करते हैं और उसके अंदर से हम लोग मेन वायर किस तरह से डालते हैं। तो यहाँ पे कुछ रूम मैं आपको दिखाऊंगा, ऑलरेडी हम लोग वायरिंग कर दिया और जितना भी आपको मैं रूम दिखाऊंगा यहाँ पे सारे ऊपर में जो कि फॉल सीलिंग वायरिंग होगा, फॉल सीलिंग होगा, तो इसके बारे में मैं आपको दूसरा वीडियो पे बना के दिखाऊंगा। और जहाँ पे दीवार पे जो पॉइंट होगा, जैसे मान लीजिए चिमनी का पॉइंट है, होल्डर एक दो पॉइंट है और यहाँ पे बोर्ड देखिए बारह मॉडुलर का एम एक्स बॉक्स हमने फिटिंग कर दिया यहाँ पे। और जितना भी वायर यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हम लोग अर्थिन वायर और इन्वर्टर का wire four M M two point five यहाँ पे पहले से डाल दिया। जितना भी आप वायर ड्रॉपिंग देख रहे हैं, ये काफ़ी पहले हम लोग ने छोड़ दिया था, डाल के वायर पाइप के अंदर वायर डाल के छोड़ दिया था। अभी फिर हम लोग ने कुछ यहाँ पे चेंजिंग भी होगा और मेन खास बात है कि ये काम दोबारा हम लोग ने चालू कर दिया छः सात महीना के बाद। मेरे साथ है मृदुल दा जो कि सीनियर इलेक्ट्रिशियन है, तो फिलहाल हम इनके साथ दोनों मिलके काम चालू कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं दोबारा। और एक बंदा है फ़िलहाल वो अभी कैमरे के सामने नहीं है। और एक बात मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, इस बिल्डिंग का जो एक वीडियो मैंने काफ़ी पहले अपलोड किया था, चाहे तो आप जाके देख सकते हैं। तो अभी चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो डालूंगा। यहाँ पे भी देखिए हर बोर्ड के जगह पे वायर छोड़ा हुआ है, यानी कि 2.5 और 4 एम एम इन्वर्टर अर्थिन ये सारे वायर डाल दिया। और ऊपर देखिए बैंड, देखिए बैंड लगा हुआ है ऊपर, यानी कि यहाँ पे जो फॉल सीलिंग का जो पॉइंट का वायर है वो हम सीधा यहाँ पे बोर्ड तक खींच सकते हैं, डाल सकते हैं। तो ये प्लास्टर होने के बाद फिर दोबारा काम नहीं होगा। और इसके नीचे ठीक मैं देखिए आप मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कटिंग हम लोग छोड़ दिया, तो यहाँ पे हम लोग इन्वर्टर के लिए बोर्ड डालना है। और ये हो गया आपका डाइनिंग रूम का यहाँ पे एट मॉडुलर, यानी कि इस रूम में दो स्विच बोर्ड होगा, एक बारह मॉडुलर फ्रंट साइड में होगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो देखिए एंट्री गेट, तो इसके सामने एक फ्रंट गेट में एक बारह मॉडुलर का होगा और यहाँ पे पीछे एट मॉडुलर होगा, यानी कि दो बोर्ड होगा यहाँ पे। और जो दीवार कटिंग आप मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए दीवार कटिंग जिस तरह से मैंने आपको यहाँ पे कैमरा पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे सारे मेन लाइन का और सर्किट वायर दो दो पाइप यहाँ पे डालना है। और इस कोने पे एमसीबी बॉक्स डालना है। पहले तो बात किया था एक ही एमसीबी बॉक्स, अभी फिलहाल हम लोग दो साइड पे दो एमसीबी बॉक्स डालेंगे सेपरेट खेलने वाले। और टोटली सर्किट वगैरह यहाँ पे देखिए काफ़ी हम लोग ने पहले जो काम किया था तभी हम लोग ये इस वायर को छोड़ के रखा था, तो अभी भी वैसे ही है।
तो सारे सर्किट वायर हम लोग फिर दोबारा चेक करना है, क्योंकि लॉन्ग टाइम के बाद फिर दिमाग में नहीं रहता है कि कौन सा सर्किट वायर कहाँ के लिए है और कौन सा कलर वाइज। तो यहाँ पे पहले हमें समझना है, तो मैं आपको इसके भी जानकारी दूंगा कि आप किस तरह से आप यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं कि समझ सकते हैं कौन सा वायर हम लोग कहाँ डाले थे, अगर गलती से भी आप भूल चुके हैं। और यहाँ पे स्टोर रूम है, स्टोर रूम में भी एक बोर्ड होगा, यहाँ पे बारह मॉडुलर का बोर्ड होगा और इस बोर्ड के नीचे इन्वर्टर सेटअप होगा। तो ऊपर देखिए बैंड लगा के हमने एक ड्रॉप छोड़ दिया, यानी कि इस रूम में भी फॉल सीलिंग होगा। तो सारे पॉइंट हम लोग निकालने के लिए पहले सिस्टम करके रखा हूँ। तो यहाँ पे बारह मॉडुलर बोर्ड होगा और नीचे इन्वर्टर के थ्री मॉडुलर बोर्ड होगा। तो इसके नीचे एक इन्वर्टर होगा, यहाँ पे थ्री मॉडुलर बोर्ड हम बैठाएंगे। तो ये रहा, समझ चुके हैं। अभी चले हैं हम लोग मास्टर बेडरूम। तो ये मास्टर बेडरूम है, प्लस आपके साथ बाथरूम अटैच है। तो यहाँ पे देखिए वायर सारा, काफ़ी सारा वायर यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको। तो आप सोच रहे हैं कि इतना पहले ही इतना सारा वायर किस लिए, यहाँ पे एसी के लिए पॉइंट हम लोग पहले डाल दिया। एसी आउटपुट है, एसी के लिए मेन है और इस बोर्ड के लिए 2.5 है। और फिलहाल इसी बोर्ड से फिर दूसरा बोर्ड में किया हुआ है 2.5 जो कि टीवी के लिए है। तो इसलिए वायर ज़्यादा दिख रहा है आपको। तो यहाँ पे सारे अलग-अलग वायर है और इन्वर्टर अर्थिंग के साथ ही हम लोग पहले डाल दिया, क्योंकि ये दोबारा हम लोग डाल नहीं सकते हैं। डाल सकते हैं लेकिन कुछ कुछ काम में प्रॉब्लम हो सकता है, स्प्रिंग डाल के फिर काम करना पड़ता है। तो इससे अच्छा कि हम लोग पहले ही इसमें डाल चुका हूँ, वायर डालने के बाद फिर एक ही बार में फिनिशिंग हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग पहले ही वायर डाल देते हैं। तो किसी वायरिंग में हम लोग पहले वायर नहीं डालते, स्प्रिंग वायर या फिर बैंड वो जी आई वायर छोड़ के रखते हैं कि वायर को बाद में खींचने के लिए। और यहाँ भी हम लोग यही कोशिश पे जारी है, क्योंकि हमें समझना है कि आखिर हम लोग ने पहले जो वायर डाले थे तो कौन सा वायर डाले थे। और यहाँ पे मेन लाइन जो कि आप देख रहे हैं फोर एम एम, ये एक ही कलर में है, क्योंकि पहले एक ही कलर दिया हुआ था। तो हम लोग ने यहाँ पे निशान छोड़ दिया था कि कौन सा फेज़ है कौन सा न्यूट्रल है। तो इस वजह से हमें सोचना पड़ रहा है, थोड़ा ज़्यादा समझना पड़ रहा है, क्योंकि हम लोग ने काफ़ी पहले ही डाल दिया था। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले लेटेस्ट टॉपिक के साथ, बने रहे।